Hello everyone, welcome to UPSC PSIR. This is me syedshujathullah, your educator. आज हम पढ़ने वाले हैं India और GCC के रिलेशंस के बारे में। अगर एक आर्टिकल आता है, वो आर्टिकल को हम किस तरीके से मॉडल क्वेश्चन एंड आंसर में हम बदल सकते हैं, वो भी हम अप्रोच देखेंगे। हमारा ये लेक्चर रहेगा हिंदी और इंग्लिश में। इंग्लिश इसलिए सो that आप जब मेंस एग्जामिनेशन में आप लिखते हैं तो जो भी मैं इंग्लिश में सेंटेंस बोलूँगा वही तरीके से आप प्रोसेस करके आपको लिखने में ईजी होगा। Okay, if I say you that GCC is one of the vital organization in Middle East and actually works on aspects like political, social, economic, founded in the year 1981, आप इस तरीके से अगर सुनेंगे तो उसी तरीके से आप लिख भी पाएंगे। So it is very important that कि, uh, to write the mains answer it is important for you to also understand the lectures. आपको लेक्चर्स भी इंग्लिश में सुनने पड़ेंगे और हिंदी इसलिए कि कॉन्सेप्ट क्लैरिटी रहे, क्योंकि हमारी मदर टंग में अगर हम सुनते हैं तो बहुत ईजिली हमें समझ में भी आता है। So that is the reason हम रिटेन भी बहुत ज़्यादा देर तक कर सकते हैं, इसलिए हम हिंदी और इंग्लिश का यूज़ करेंगे सो that हर एक को ये एक कंफर्टेबल हो जाए। ठीक है, चलिए यहाँ पे आप देखने वाले हैं गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, ओके, और India के उससे रिलेशंस क्या है। उससे पहले हम देखेंगे ये स्ट्रैटेजिक डायलॉग का मतलब क्या है। बेसिकली स्ट्रैटेजिक डायलॉग में आप देख सकते हैं स्ट्रैटेजिक सेक्टर्स होते हैं। नाउ क्वेश्चन ये, बहुत सारे स्टूडेंट को ये नहीं पता होता है कि ये सेक्टर्स होते क्या हैं। बेसिकली कौन से भी सेक्टर्स ले लो आप, ओके, जो सेक्टर्स दो कंट्री में एक अच्छे से एक सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट प्रोड्यूस कर सकता है, ओके, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस ला सकता है कंट्री के अंदर, वो कल्चरल ला सकता है या, या ट्रेडिंग इन्फ्लुएंस ला सकता है या लाइफस्टाइल इन्फ्लुएंस ला सकता है या डिफेंस रिलेटेड कुछ दो कंट्री के बीच में हो सकता है जहाँ पे सिक्योरिटी का इन्फ्लुएंस ला सकता है। टेक्नोलॉजी जो प्रमोशन, जो टेक्नोलॉजी एडॉप्शन होता है, क्या उससे ऑब्वियसली उसे इकोनॉमी तो बढ़ेगी, तो टेक्नोलॉजी एडॉप्शन, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के वजह से भी बहुत ज़्यादा अपने बड़े पैमाने पे इसका इफेक्ट देखा जाता है। सो, कौन से भी सेक्टर अगर हमारे कंट्री के, हमारे या उनके कंट्री के, जीसी कंट्री के एक बड़ा सा इम्पैक्ट या इन्फ्लुएंस ला सकता है, then हम बोलेंगे स्ट्रैटेजिक सेक्टर्स बोलेंगे। अगर उस चीज़ के बारे में बात होती है we call it as strategic dialogue. ठीक है, I guess this is all clear to you. Let us go ahead, हम किस तरीके से ये मॉडल क्वेश्चन आंसर के तरह हम देखेंगे भी और आर्टिकल भी पूरा कंप्लीट करेंगे। एक इन्फॉर्मेशन जी के पॉइंट के लिए मैं बोल रहा हूँ आपको, जो India और GCC की जॉइंट मिनिस्ट्रियल मीटिंग हुई है, वो मीटिंग रियाद में हुई है, वो 2024 सितंबर 9 रिसेंटली यही महीने में सितंबर 9 में हुई थी। As a G K I am saying so that आप अगर स्टेट पीएससी के प्रीलिम्स लिख रहे हैं और बैंक के कुछ लिख रहे हैं आरआरबी के, तो वहाँ पे भी आपको इसका यूजफुलनेस रहेगा। तो they may ask you in the examination India GCC की रिसेंटली कंडक्टेड मिनिस्ट्रियल मीटिंग कहाँ हुई थी, तो आप बोल सकते हैं रियाद में, नॉट इन दिल्ली। ठीक है, चलिए अभी देखिए यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कितना ब्यूटीफुली रिटर्न इंट्रोडक्शन है। इससे अच्छा इंट्रोडक्शन आपके मेंस आंसर को नहीं होगा।
आप आपके पेपर में जब आप GCC के बारे में या India के रिलेशंस पूछते हैं तो आपको पहले लिखना होगा इंट्रोडक्शन, जो कि यहाँ पे दिया गया है, सुपर्बली दिया गया है। इससे अच्छा इंट्रोडक्शन नहीं रहेगा। This is the apt and very best introduction you are having. चलो उसके बारे में हम पढ़ते हैं। सो, जो कॉपरेशन काउंसिल है for the Arab Gulf states, अगर आपको इससे दिक्कत है, परेशानी है याद करने में, जस्ट आप बोल सकते हैं गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल। इसी को ही उन्हें, उन्होंने उल्टा बोला है to make it what more elegant, बस उतना ही है। The cooperation council for the Arab Gulf state, Gulf states, uh, basically अपनी अगर ये है, uh, टू कॉन्टिनेंट्स, ये है हमारा एशिया कॉन्टिनेंट, ये यूरोप, तो यहाँ पे जो, uh, कंट्रीज है इन पूरों को बोलेंगे हम गल्फ। अब गल्फ भी हम इसलिए बोल रहे हैं कि यहाँ पे पानी है, यहाँ पे पानी है, तो दो पानी के बीच में, ओके, ये हमारी, अ, जो भी, अ, बहरीन है, कतर है, सऊदी अरेबिया है, यमन है, ओमान है, ये पूरे यहाँ पे सिचुएटेड है दो नदियों के बीच में, दो बड़े समुंदर के बीच में, इसलिए हम इसे बोलेंगे गल्फ कंट्रीज बोलते हैं। So before going into the discussion थोड़ा भी हम इसका मैपिंग देख लेते हैं, बिकॉज मैपिंग देखने से हम उसकी जियोपॉलिटिकल इन्फ्लुएंस कहाँ तक हो सकती है, वो कौन से कौन से कंट्री से करीब है, उससे हमें क्या होगा, एक अच्छे से क्लियरिटी आ जाएगी। So let us go for the mapping now, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए आप, जो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में बेसिक पूरे मिला के छः मेंबर्स हैं। तो हमारा है पहले कुवैत, सो देख सकते हैं यहाँ की पूरे सिटीज़ कोस्टल एरिया के नज़दीक है या कोस्टल सिटीज़ है, इसलिए आप देख सकते हैं अराउंड द वर्ल्ड जितने भी कोस्टल सिटीज़ है वो बहुत डेवलप्ड हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कुवैत है, अगेन यहाँ पे बहरीन है, देन यहाँ आप देखते हैं कतर है, then you also have UAE जिसे हम दुबई कहते हैं, we call it as Dubai only, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे है ओमान है, ओके, देन सऊदी अरेबिया बड़ा सा वाला मेंबर है इनका। So this is the link, ये आपको याद करना होगा, आपके आंख बंद करके फिर से इसको विजुअलाइज करिए। पहले है हमारे पास कुवैत, देन उसके बाद में बहरीन, उसके बाद में कतर, उसके बाद में यूएई जिसे हम दुबई भी कहते हैं, ओमान, सऊदी अरेबिया। तो वही मैं बता रहा था आपको कि यहाँ के जो कंट्रीज है, यहाँ पे पानी है, यहाँ पे समुंदर है, यहाँ पे समुंदर है, तो दोनों के बीच में रहने की वजह से, बिकॉज ये जो समुंदर कभी अगर इस तरीके से यू शेप ऐसा होता है, यू शेप ऐसा होता है, तो हम इस तरीके के समुंदर को बोलेंगे गल्फ, ठीक है। तो ये दो गल्फ के बीच में रहने की वजह से we call it as Gulf country, we call all of them as Gulf countries. I hope the mapping clear है। अगर मैपिंग अभी आपको याद नहीं हुए तो पॉज करिए वीडियो, फिर से आप आँख बंद करके चार से पाँच बार रिपीट करिए, आपका काम हो जाएगा। रिमेंबर दिस पॉइंट, यहाँ पे ईरान, इराक, टर्की ये सब नहीं है। You have very very simple, जो ये पेनिनसुला है, ये पेनिनसुला के हद तक ही ये पूरे कंट्रीज है। और याद ये रखना है, यमन, यमन नहीं है GCC में, यमन इज नॉट दैट, ठीक है। Let us go ahead in our discussion now. देखिए कितना ब्यूटीफुली दिया गया है यहाँ पे introduction. The cooperation council for Arab Gulf states often Normally called as Gulf Cooperation Council. उन्होंने उल्टा सीधा करके अपने को एक स्टेटमेंट दिया है, but very very good introduction. One of the most important regional organisation, वो रीजन में बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। ओके, और उसका वाइडर मिडिल ईस्टर्न रीजन जो है वहाँ पे वो पूरे कंट्रीज सिचुएटेड है। इसमें 6 मेंबर है जो कि हम पढ़ चुके हैं, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, UAE. They all came together 1981 में इन्होंने ये GCC फॉर्म की थी। और GCC एक ऐसे रीजनल ग्रुपिंग है, वही रीजन के मेंबर्स है, इसलिए हम रीजनल ग्रुपिंग्स, अ, कहते हैं। और वो किस एस्पेक्ट से पे, पे बात करती है, it generally have dialogues with regard to political aspects, security, economic challenges facing the member states. Okay, so we have talking, uh, we have spoken about here, okay, what the important regional organization है, ये आप फर्स्ट पॉइंट है, ठीक है, 6 मेंबर है, ये सेकंड पॉइंट है, founded in the year third point है। Okay, then you also have the, they work on political, uh, security and economic challenges, so fourth point. This is the best example, please remember this. Apart from that, थोड़ा बहुत उसका सेकंड पैराग्राफ में आपको ये लिखना है। देखिए GCC ऐसा नहीं कि पूरे members, uh, all of them are very happy, it's not like that. They have developed very serious differences in the year 2017 to 2021. They developed very serious differences, but on and off, but what happened, they solved it. Now they are in a very good position. Over the past decades, if we see their, um, what member, uh, state relations, if we say, they are in a very good one. They have strengthened the collaboration to develop a common market. Common market का मतलब है, okay, या जो भी इंटरकॉन्टिनेंटल ट्रेडिंग होती है या इंटर कंट्री ट्रेडिंग होती है, बड़ा सा मार्केट होता है जो कि ईजिली एक्सेसिबल होता है। मीन्स आप यूँ जाएँगे, यूँ खरीद के यूँ आ जाएँगे। That is called as what common market. जिस तरीके से हम जाते हैं रैतु बाज़ार या मंडी जाते हैं, यूँ खरीद के आ जाते हैं हम। मैं महाराष्ट्र भी जा सकता हूँ, मैं जम्मू एंड कश्मीर भी जा सकता हूँ, मैं गुजरात भी जा सकता हूँ, मैं नॉर्थ ईस्ट भी जा सकता हूँ। तो मेरे लिए पूरा India एक कॉमन मार्केट है ना। बट इकोनॉमी में कॉमन मार्केट का मतलब है ये बहुत सारे कंट्रीज़ एक साथ ये पूरे, अ, सप्लाई एंड डिमांड फुलफिल करते हैं वहाँ के पॉपुलेशन की। That is called as what common market, ठीक है। और इंपॉर्टेंट ये भी है कि मॉनिटरी यूनियन भी है, means they will also see that कि उनका जो बहरीन है, अ, लाइक रियाल है, कतरी दिनार है, उनके जो, अ, मनी की वैल्यू है वो ऊपर नीचे अगर फ्लक्चुएट होती है, उनके जो फॉरेन रिजर्व्स है वो उसमें कितनी कमी, कितनी ज़्यादा, अ, कितना ज़्यादा हुआ है। So they also, they also work on what monetary management की पैसा उनका अच्छे से रहे और उनके रिजर्व्स बहुत अच्छे से रहे, ठीक है। ओके, सो, uh, इनके पास डिफरेंसेस तो थे, but they have remove the differences and they now are in a very good position with regard to as because they have already developed a common market and they are also integrated themselves into a monetary management. And obviously all of them together, as they are very connected, has launched several connectivity and infrastructure projects, ठीक है, राइट।
राइट, तो आपके जो मेंस मॉडल क्वेश्चन आंसर आपकी जो बुकलेट है, आप यहाँ पे इंट्रोडक्शन लिखेंगे GCC के बारे में, जो फर्स्ट पैराग्राफ लिखेंगे, सेकंड पैराग्राफ लिखेंगे। लिखने के बाद में आप यहाँ पे हेडिंग देंगे, वो that heading is India recent developments in India and GCC। इस तरीके से आप हेडिंग देंगे। देने के बाद में आप ये डेटा लिखेंगे, whatever I am telling you. Okay, let us start our discussion. Okay, so जो जॉइंट मिनिस्ट्रियल मीटिंग हुई थी सितंबर नाइन्थ को, वहाँ पे our minister and their minister together sat and they discussed very good, uh, aspects like they want to enhance economic partnership, to expand trade. Expand trade का मतलब है वैल्यू और वैल्यू में बढ़ाना। अभी 100 करोड़ कर रहे हैं, आगे 200 करोड़ का कर सकते हैं, ठीक है, दैट इज देयर फाइन। या वैल्यू वॉल्यूम में अभी 100 करोड़ आइटम्स भेज रहे हैं, अभी दो हंड्रेड, टू हंड्रेड करोड़ आइटम भेजना चाहते हैं। सो वॉल्यू, वैल्यू और वैल्यू में भी हम यहाँ पे एक्सपैंड करेंगे ट्रेड, दैट उसका मतलब यही है एनहांसिंग इकोनॉमिक पार्टनरशिप। इन्वेस्टमेंट्स वहाँ से यहाँ आएगा, GCC कंट्री से यहाँ से वहाँ जाएगा। Energy cooperation, obviously we are too dependent on them, oil और तेल और गैस वहाँ से ही आता है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में हमारे मेट्रो में या हमारे डैम से वो इन्वेस्ट करेंगे, उनके कॉरिडोर्स में या उनके पोर्ट डेवलपमेंट में हम इन्वेस्ट करेंगे। कनेक्टिविटी आराम से GCC को पहुँचने में ईजी होगी, ठीक है। फूड सिक्योरिटी में काम करेंगे, उनके पास agriculture अच्छा नहीं है तो we will, uh, give them agriculture assistance और हम सप्लाई वहाँ पे बरकरार रखेंगे so that they never have a problem of food at their particular areas. Health care में भी दोनों मिलकर डेवलप करेंगे, वैक्सीन्स रहो या मेडिसिन रहो या फार्मास्यूटिकल्स रहो, इसका ट्रेड रहो, इसकी कस्टम ड्यूटी रहो, etcetera so and so forth. So basically ये जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में, okay, the India and GCC have spoken about many of the aspects such as we want to enhance economic partnership to expand trade, investment related, energy cooperation, infrastructure development, connectivity, food security and healthcare. आप जब ये लिखेंगे ना, very good impact will be there on the evaluator. Please see, these are the content, we are writing the apt content, so no need to worry about it, you can go ahead. Okay, चलिए हम देखते हैं। और तो अभी हमें क्या, अभी कहाँ तक आए हम, यहाँ तक आए कि इंट्रोडक्शन लिखेंगे, उसके बाद में और एक पैराग्राफ लिखेंगे, recent developments of India GCC लिख के अभी जो पढ़े वो लिखेंगे। Then you are going and making another heading called as okay significance of GCC. GCC हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्या, is it important, GCC is it important to India? Yes yes yes, very very important to India. Why? Because India की लार्जेस्ट इंडियन कम्युनिटीज मीन्स जो India के लोग वहाँ पे रह रहे हैं, जितने अमाउंट में रह रहे हैं, जितनी नंबर में रहे हैं, ओके, वो one of the largest expatriate कहते हैं। We call it as largest expatriate, nothing but हमारे NRIs. Okay, so Gulf countries में one of the largest Indian communities रह रही हैं, तो वो होगा हमारा पहला हेडिंग। तो यहाँ पे रखेंगे हम लेबर मार्केट, लेबर मार्केट पहला हेडिंग रखेंगे, significance of GCC for India. So the first heading will be what, labour market. Then उसके बाद में you for, for this purpose you can also see that they have given one important, यहाँ पे उन्होंने एविडेंस भी दिया है, 8.5 मिलियन लोग India के वहाँ पे रह रहे हैं, कतर में, बहरीन में, सऊदी में, all together total 8.5 million are living. So पहला हेडिंग हमारा वो होगा। सेकेंड हेडिंग हम रखेंगे ओके, GCC में रेमिटेंसेस, वहाँ पे जितने भी लोग हमारे रह रहे हैं obviously they are going to send us money back to India. यहाँ पे लोग घर बन रहे हैं वही पैसों से, यहाँ पे लोग कार खरीद रहे हैं, यहाँ पे लोग बच्चों को स्कूल भेज रहे हैं। So obviously remittances, uh, is another, another sub heading. तो आप देख सकते हैं ओके, जो Gulf countries okay are the largest contributors to nearly, uh, with regard to the remittances, and India received around US dollar one twenty, US dollar one twenty billion in 2023, billion में है ये इन 2023. सो पहला है हमारा लेबर मार्केट, बहुत सारे लोग वहाँ पे रह रहे हैं, lot of people are living there, 8.5 million. Second is what, lot of remittances, like from the Gulf countries we have got the largest remittances in the year 2023. Apart from that let us go again ahead and see what is there. Okay, यहाँ पे देखिए फॉरेन ट्रेड, तो पहला हमारा जो, अ, सब हेडिंग रहेगा दैट सब हेडिंग इज लेबर मार्केट। सेकंड हमारा सब हेडिंग है रेमिटेंसेस, थर्ड हमारा सब हेडिंग रहेगा फॉरेन ट्रेड। तो आप देख सकते हैं GCC is also one of the largest trading bloc है India का। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हैं 2023 टू 2024 लेटेस्ट डेटा के हिसाब से जो India और GCC के बीच में जो बायलैटरल ट्रेड हुआ है, the trade whatever has happened it is like US dollar, uh, 161 billion, ये छोटी बात नहीं है, कंप्राइजिंग 14.22% ऑफ India's total foreign trade. मतलब India जितना भी फॉरेन ट्रेड कर रहा है ऑस्ट्रेलिया से, यूएस से, चाइना से, अगर वो पूरा अगर हम 100% लेते हैं सो 14.22% of trade we are doing from Gulf countries. So this is a very big amount obviously. So foreign trade के लिए India के लिए इंपॉर्टेंट है। फोर्थ वन आप देख सकते हैं India की एनर्जी सिक्योरिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जिस although the trade balance in G that is not important right now mainly, आ, यहाँ पे एक देखना क्या है, India के जो इंपोर्ट्स होते हैं ऑयल एंड गैस इंपोर्ट्स होते हैं वो one point one nought five point four nine billion थे to twenty twenty three to twenty twenty four. So this is very very important, remember this point. So हमारे लिए एनर्जी सिक्योरिटी के लिए भी काम आता है। तो पहला होगा लेबर मार्केट, सेकंड होगा रेमिटेंसेस, थर्ड होगा फॉरेन ट्रेड, ओके, फोर्थ हमारा सबहेडिंग होगा okay energy security for India. So we have imported how much oil and gas, okay, of to the to the value of US dollar one point five point one point five point four nine billion in 2023 to 2024. Please remember this point. अब यहाँ पे, यहाँ पे, आ, यहाँ पे एक ड्रॉबैक भी हम बोल सकते हैं, नॉट एग्जैक्टली ड्रॉबैक, बट यहाँ पे एक एनालिसिस हम कर सकते हैं according to the given article. यहाँ पे ये लिखा हुआ है, it is properly written here that India और GCC के बीच में जितना भी ट्रेड हो रहा है, खरीदारी हो रही है, बेच रहे हैं, खरीदारी हो रही है, बेच रहे हैं, तो यहाँ पे GCC प्लस में है, मीन्स या, यहाँ से हम इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, हम एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, तो इनके पास, हमारे से इनके पास ज़्यादा पैसे आ रहा है, इनसे हमारे पास ज़्यादा पैसे नहीं आ रहा है। And basically why the question here is क्यों ऐसा, इसलिए कि बिकॉज ऑयल एंड गैस का जो हमारे, अगर आप देख सकते हैं import bill of the country, सबसे ज़्यादा हमारी इंपोर्ट बिल हमेशा रहती है ऑयल एंड नेचुरल गैस में, तो हम ज़्यादा ऑयल एंड नेचुरल गैस बाहर से ख़रीदते हैं। यहाँ पे भी GCC से जो भी ऑयल एंड गैस का जो बिल आ रहा है वो बिल बहुत बड़ा है। So that is the reason, uh, हमारा हमेशा दोनों का ट्रेड बैलेंस में हम डेफिसिट में होते हैं और वो हमेशा पॉजिटिव में होते हैं, just because oil and gas हम इंपोर्ट करते हैं फॉर आवर एनर्जी पर्पस।
Now the sixth subheading that you are going to write is foreign direct investment. GCC ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कुछ इन्वेस्ट हम नहीं करते हैं या वहाँ पे वहाँ वो GCC वाले यहाँ पे नहीं करते, it's not like that. So if you see hence between April 2000 से 2000, um, जून 2024 में India receive collectively US 24.66 billion rupees of foreign direct investment आया है GCC. ओके, और सिग्निफिकेंट पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट भी हुई है हमारे बड़े-बड़े कंपनीज में ये लोग इन्वेस्ट कर रखे हैं, लाइक अरामको सऊदी की, सऊदी अरेबिया की सबसे बड़ी ऑयल कंपनी है, एंडॉक, Emaar and all of these companies, okay, जो अब सऊदी अरेबिया के हैं, they have invested very good amounts in the Indian projects. तो एफडीआई आप देख सकते हैं, ओके, एंड इन्वेस्टमेंट्स भी आप और एक सेवन्थ हेडिंग यहाँ पे लगाना चाहिए, ठीक है। सो एफडीआई इनके पास से ज़्यादा आता है, ऐसा नहीं है कि उसके बाद में द थर्ड जो लास्ट सब हेडिंग आप लगाएंगे वो होगा eighth one free trade, okay, वो होगा not, not free trade, retail trade, retail trade. आप यहाँ पे देख सकते हैं, if you are aware of this fact कि उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी ने, अम, लुलु मॉल का इनाग्रेशन किया है, वो गल्फ कंट्री से ही आया है, लुलु हाइपर मार्केट, और हमारे हैदराबाद में भी अभी रिसेंटली ओपन हो चुका है। इसी तरीके से हम अभी रिटेल, अ, ट्रेडिंग में भी उनको यहाँ पे अलाउ कर रहे हैं उनका इन्वेस्टमेंट, और हम भी वहाँ पे रिटेल ट्रेड में अलाउ कर रहे हैं, और हमारे जो companies, Indian companies, one of the leading, uh, brands वहाँ पे बन चुके हैं, like TCS, Wipro, Larsen and Toubro, Shapoorji Pallonji, these are the very very good and branded names in what GCC countries. So उनके यहाँ पे आ रहे हैं ट्रेडिंग थिंग्स और हमारे वहाँ पे जा रहे हैं। So trading for, um, like, uh, retail trade में भी बहुत सारा इन्वेस्टमेंट्स और बहुत सारा टू एंड फ्रो हो रहा है between the two GCCs. Now what is the way forward? Way forward is एक शॉर्टकमिंग ये है यहाँ पे India और GCC के बीच में एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होने वाला है। Free trade agreement is nothing but, uh, कुछ भी बेच लो या कुछ भी खरीदो, ज़्यादा उसमें रिस्ट्रिक्शंस नहीं होने चाहिए। That is called as what free trade. Okay, so basically they wanted to have, India and GCC wanted to have a free trade agreement on the lines of whatever they have India UAE comprehensive, India UAE के बीच में एक अग्रीमेंट हुआ था, comprehensive economic partnership agreement, we call it as CEPA. ये बहुत कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब है बहुत सारे एस्पेक्ट होते हैं, टैक्सेशन, अ, एस्पेक्ट्स होते हैं, आईपीआर एस्पेक्ट्स होते हैं, ठीक है, और, um, रिमिशन ऑफ काउंटरवेलिंग ड्यूटीज़ लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, थोड़े बहुत अप्रूवल प्रोसेस सिंप्लीफाइड हो जाते हैं। बेसिकली क्या होता है कॉम्प्रिहेंसिव, इसका मतलब ही ये है कि बहुत सारे जो ट्रेडिंग रिलेटेड एस्पेक्ट्स होते हैं वो बहुत मिनिमाइज और सिंप्लीफाइड हो जाते हैं यहाँ पे, और बहुत सारे आइटम्स को आना जाना मीन सप्लाई एंड डिमांड चलते रहता है एंड बाइंग एंड सेलिंग होती रहती है। The number of items will also increase. Okay, pharmaceuticals को पहले अलाउ नहीं करते हैं बट कॉम्प्रिहेंसिव में अलाउ करते हैं, so that is called as comprehensive economic partnership. So already हमारी India और यूएई की है ये, so we want to extend the same CEPA with India and GCC. इसके ऊपर बात हो रही थी, फिर बात नहीं हो रही है, फिर बात हो रही है, फिर बात नहीं हो रही है। So at this point of time अगर नवंबर 2022 की अगर बात करें, अभी भी ये डिस्कशंस, कि India और GCC के बीच में we have to have a CEPA that has not been materialized yet, ठीक है। So this is way forward and that should be, अगर आप वे फॉरवर्ड में क्या लिखेंगे, okay this is the problem and government of India and GCC should take up this particular um, CEPA and uh, um, try to materialize it at the earliest so that it will uh, bring prosperity uh, in both the nations. Okay, चलो let us go ahead. Now यहाँ पे देखिए सिक्योरिटी एंड डिफेंस में भी India के टाइज अच्छे खासे हैं। India और GCC के जितने भी कंट्रीज है they do a lot of naval exercises, maritime exercises, okay, to fight counter terrorism, maritime and coastal security with joint exercises भी होते हैं between all the countries, bilateral होते हैं। Okay, India Oman, India Yemen, Yemen से नहीं है, India Oman, India Saudi Arabia, इस तरीके से हमारे सिक्योरिटी डिफेंस टाइज भी बनाए रखे हैं। तो लास्ट में आपका कंक्लूजन रहेगा, ऑलमोस्ट एट टू नाइन में ही आपको सब हेडिंग्स बोल दिया हूँ। कंक्लूजन में आप यहाँ तक लिख सकते हैं, वेरी गुड। दस, ओके, हम क्या बोल रहे हैं, दस, it means it can be sum up. अब यहाँ पे हम लास्ट में ये बोल सकते हैं India और GCC के टाइज बहुत अच्छे से एवॉल्व हुए हैं और mainly energy security, bilateral trade, okay, the presence of Indian, हमारी जो वहाँ पे कम्युनिटी है इन द रीजन, इस वजह से टुडे India और GCC countries are looking to develop a partnership to work together to face the present and future challenges को किस तरीके से हम सॉल्व करें, वो उसके ऊपर भी बातचीत हो रही है। So this is the best and very very good conclusion, you can write it. अगर आपके पास टाइम है और लिख सकते हैं तो आप ये पार्ट भी लिख सकते हैं, दैट्स ऑल अबाउट इट, ठीक है। I guess you are very well aware of now Indian GCC with how to write a model question and answer. I have given you the tips. You can write it and send on my mail ID. Okay, you can send your answers in the mail ID. Write very good. Syed dot okay Shujat two five at the rate gmail dot com. You can write it a mail, uh, um, uh, model question and answer, and you can mail it. I'll correct and revert it back. Okay, thanks a lot for watching it, and do, uh, subscribe to the channel and share it to all the aspirants that were preparing for it. और uh, भी अगर डिस्क्रिप्शन में नंबर है मेरा, वहाँ पे आप, uh, टेक्स्ट या मैसेज या कॉल कर सकते हैं, so that we will have a discussion about कि आप क्या पढ़ रहे हैं। So I will guide you. Okay, आपको Mentorship की ज़रूरत है या, uh, कॉन्सेप्ट्स आगे आपको फिर से एक, uh, रीलर्न की ज़रूरत है, so I will talk about that also. We will have.